बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे Chicken Dum Biryani. आज की Video देखने के बाद Chicken Biryani बनाना बिल्कुल आसान हो जाएगा। अब Bazar jaisi tasty biryani आप भी आसानी से घर पर बना लोगे। तो चलिए जायकेदार और छुट्टे चावलों वाली बिरयानी सिर्फ आधे घंटे में मैं अपने घर पर किस तरह बनाती हूँ देख लेते हैं।
Dum Biryani बनाने के लिए सबसे पहले जो मेन चीज़ होती है बिरयानी की वो होती है बिरस्ता, यानी जो फ्राइड ऑनियन होती है। तो ये फ्राइड ऑनियन मैंने पहले से ही करके रखी है। छः से सात बड़े साइज़ की प्याज थी जो लगभग 700 ग्राम के करीब थी, उसे मैंने तेल में फ्राई करके देखिए गोल्डन करके रख लिया है। अगर आपको बिरस्ता बनाना देखना है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूँगी, आप देख सकते हो कि बिरस्ता कैसे बनाते हैं। तो ये प्याज फ्राई हो चुकी है, इसे साइड पे कर देते हैं। और बिरयानी की दूसरी जान होती है वो होते हैं चावल। तो यहाँ पर दावत के लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस लिए मैंने एक किलो, इसे पंद्रह मिनट पहले मैंने अच्छे से धोकर भिगो दिया है। चावल भिगोने से ये होता है कि चावल हमारे अच्छे से फूल जाते हैं। तो कभी भी बिरयानी बनाए तो पंद्रह से बीस मिनट पहले चावल को भिगो कर रख दे। और बिरयानी में जो मसाला होता है वो ख़ास गरम मसाला होता है। तो यहाँ पर देखिए गरम मसाले में मैंने एक चम्मच काली मिर्च ली है, तीन से चार दालचीनी के टुकड़े हैं, एक वादिया का फूल है जो टुकड़े हो गए मेरे पास डब्बे में रखे हुए, चार से पाँच लौंग है, एक बड़ी इलायची जिसका मैंने छिलका निकाल लिया है, एक जावित्री का फूल है और एक जायफल का छोटा सा टुकड़ा लिया है। और यहाँ पर हमने पाँच से छः हरी इलायची ली है। और यहाँ पर देखिए मिर्चियाँ हमने दस से बारह लिए है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च को ले सकते हो। आगे हम लाल मिर्च भी डालने वाले हैं, तो मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो। मिक्सर जार में ये सभी चीज़ों को डालकर हम दरदरा सा पीस लेंगे। ये देखिए पानी डाले बिना ही दरदरा सा ये मसाला मैंने तैयार कर लिया है। सारा मसाला चिकन पर डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन ले लिया है। इस तरह से जो खड़े मसाले हम पीस कर लेते हैं दरदरे से, उसका टेस्ट बिरयानी में बहुत ही अच्छा आता है। नमक डालेंगे अब टेस्ट के मुताबिक। तीन चम्मच मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। बिरयानी पुलाव आप जब भी बनाएं तो अदरक लहसुन फ्रेश ले और थोड़ा सा ज़्यादा ले, उससे बिरयानी या पुलाव में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ली है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है और दो चम्मच धनिया पाउडर है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो, हमने हरी मिर्च भी डाली है इसमें। 200 ग्राम यहाँ पर हमने दही लिया है, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है आधी मुट्ठी और एक मुट्ठी फ्रेश पुदीने के पत्ते लिए हैं। अब इसमें फ्राइड ऑनियन डालेंगे जो हमने बिरस्ता बनाकर रखा है, तो आधा बिरस्ता डाल देती हूँ मैं इसमें। बिरयानी में चटपटा सा टेस्ट देने के लिए एक नींबू का रस डालूंगी मैं, इससे बिरयानी में बहुत ही अच्छा चटपटा सा टेस्ट आ जाता है।
एक पूरा नींबू का रस डाल दिया है मैंने इसमें। थोड़ा सा इसमें ऑरेंज फूड कलर भी डाल रही हूँ मैं। अगर आप इसे नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, कलर डाले बिना भी आप ये बिरयानी का मसाला तैयार कर सकते हो। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आज मैं ये Instant Chicken Dum Biryani बना रही हूँ। आप चाहे तो चिकन के अंदर मसाला लगाकर आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा या पूरी रात भर भी चिकन के अंदर मसाला लगाकर रख सकते हो। लेकिन मैं आज फटाफट वाली Chicken Dum Biryani बना रही हूँ जो बहुत ही जल्दी और आसानी से बन जाती है। चिकन के अंदर सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए सभी मसाले मैंने चिकन में अच्छी तरह से लगा लिए हैं। अब इसे डायरेक्ट ही हम पकाना चालू करते हैं। अगर आप चाहे तो ये चिकन में मसाले लगाकर रख भी सकते हो, लेकिन आज हम इंस्टेंट वाली बिरयानी बना रहे हैं। चलिए अब बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं हम। आज मैं बिरयानी का मसाला कुकर में बनाऊंगी जो झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए इसमें एक कप तेल है, मैंने इसी में प्याज को फ्राई करके बिरस्ता बनाया है। उसी तेल में हम बिरयानी का मसाला कर लेते हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा और दो से तीन तेज़पत्ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी तरह से ज़ीरे को फ्राई होने देंगे। ये बिरस्ते का तेल है तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाती है। अभी इसमें मैं कुछ खड़े मसाले नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने जो भी खड़े मसाले लिए हैं वो सब बिरयानी के जो चिकन में मसाले लगाए हैं उसी में डाल दिए हैं। देखिए ज़ीरा अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब जो हमने चिकन में मसाला लगा कर रख दिया है वो सारा चिकन डाल देते हैं इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मसाला भी सब निकाल लेंगे हम और तेज़ आंच पर हमें ये मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है। तो पाँच से दस मिनट के लिए हम मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे क्योंकि हम यहाँ पर इंस्टेंट बिरयानी बना रहे हैं जो कुकर में एक से दो सीटी में ही चिकन हमारा गल जाएगा। तो मसाला हमें जो है यहीं पर भूनना है अच्छे से। जितना आप मसाला अच्छे से भूनोगे उतना ही अच्छा आपकी बिरयानी में टेस्ट आएगा। देखिए तेज़ आंच पर मैं ये मसाले को अच्छी तरह से भून रही हूँ। साइड के गैस पर मैंने बिरयानी के चावल बॉईल करने के लिए पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो उसमें कुछ खड़े मसाले भी डाल देते हैं हम ताकि चावलों में भी अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। बड़े से पतीले में मैंने चावलों को बॉईल करने के लिए चार से पाँच लीटर पानी गर्म करने रख दिया है। उसमें कुछ पुदीने के पत्ते डाल देंगे ताकि चावलों में भी अच्छा सा फ्लेवर आए। अब यहाँ पर देखिए हमने एक चम्मच शाह ज़ीरा लिया है और आठ से दस यहाँ पर काली मिर्चें है, दो से तीन लौंग है, एक काली इलायची है और दो से तीन हरी इलायची है, दो दालचीनी के टुकड़े हैं और दो हरी मिर्च को हमने तोड़ कर लिया है। ये मसाले डाल देते।
नमक मैंने यहाँ पर तीन चम्मच भर के लिया है। जब भी आप बिरयानी में नमक डालें तो पानी में नमक टेस्ट करके देखें, थोड़ा सा उठा हुआ नमक चाहिए, थोड़ा सा नमक का फ्लेवर ज़्यादा होता है क्योंकि ये चावलों को हम छान लेते हैं बिरयानी के चावलों को। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे, इससे चावल हमारे खिले खिले तैयार होते हैं। और साथ ही में एक चम्मच तेल भी डाल देते हैं। चावल छुट्टे छुट्टे बनकर तैयार होते हैं इससे। ये पानी को हम ढककर रख देते हैं और पानी में अच्छा सा एक उबाल लाते हैं, उसके बाद इसमें चावल डालेंगे। यहाँ पर मसाले को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। एक चम्मच मैं इसमें एवरेस्ट का चिकन मसाला डाल रही हूँ। आप कोई भी मसाला हो आपके पास चिकन का तो वो डाल सकते हो। और दो से तीन कतरे मैं केवड़ा एसेंस डालूंगी, इससे बिरयानी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो दो से तीन कतरे डालना है। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं। एक तरफ चावल का पानी हमारा गर्म हो रहा है और दूसरी तरफ ये मसाला भून जाएगा। तो बस दो कुकर की सीटी में ही ये चिकन हमारा बॉयल हो जाएगा। तो बिरयानी फटाफट हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। वरना क्या होता है, Dum Biryani बनाते हैं तो चिकन में मसाला लगाकर मसाले को हमें एक से दो घंटे के लिए मैरिनेट करना पड़ता है। यहाँ पर मैं इंस्टेंट बिरयानी बना रही हूँ तो ये कुकर में फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो टोटल यहाँ पर दस मिनट हो चुके हैं मसाले को भूनते हुए। आप देख सकते हो कि मसाला बहुत अच्छी तरह से भून चुका है। अब जो मसाले का बर्तन था उसी में आधा कप पानी डालूंगी मैं, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस आधा कप पानी डाल दिया है मैंने। ये हमारा मसाला वेस्ट ना हो इसीलिए मैं डाल देती हूँ। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसमें। जब हम बिरयानी की लेयर लगाएंगे तो थोड़ा सा मसाला चाहिए चिकन में, उतना ही। अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है मैंने। अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर कुकर में दो सीटी आने तक हमें चिकन को बॉईल करना है। पहली सीटी हो जाने के बाद दूसरी सीटी होते ही आपने गैस बंद कर देना है और चिकन को 90% तक ही कुक करना है, ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। यहाँ पर कुकर में दो सीटियाँ हो गई है तो मैं कुकर वाला गैस बंद कर देती हूँ और चावलों को हम डाल देते हैं। तो यहाँ पानी को भी चेक कर लेते हैं। देखिए पानी में भी अच्छा सा उबाल आ गया है। अब चावल भी डाल देते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और चावलों को हमें सेवेंटी परसेंट तक कुक करना है क्योंकि दम पर भी हम ये बिरयानी को बनाने वाले हैं। तो चावल और चिकन जो है साथ में दम पर पक जाएंगे। एक बार इसे मिक्स करेंगे हम। गरम गरम पानी में हमने चावलों को डाला है तो बस तीन से चार मिनट में ही ये चावल हमारे सेवेंटी परसेंट तक कुक हो जाएंगे। यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए चावलों को। चावलों को चेक कर लेते हैं हम। ये देखिए चावल में अभी कसर बाकी है थोड़ी। यहाँ पर सेवेंटी से एटी परसेंट तक चावल कुक हो चुके हैं। इसे हम छान लेते हैं। तो कोई भी बड़े से थाल में आप इसे छान लें ताकि चावल हमारे ज़्यादा देर तक छुट्टे छुट्टे रहे।
जो चावलों में थोड़ी सी कसर बाकी है उसे हम चिकन के मसाले के साथ बिरयानी में दम पर पकाएंगे। सारे चावलों को मैं इसी तरह से बड़े से थाल में छान लेती हूँ। इसका जो एक्स्ट्रा का पानी है वो निकाल लेंगे हम। कुकर का सारा प्रेशर निकल चुका है। चिकन को चेक कर लेते हैं हम। माशाल्लाह खुशबू बहुत ही बेहतरीन आ रही है। ये देखिए लगभग चिकन भी हमारे यहाँ पर 90% तक कुक हो चुका है। ओवर कुक हमें चिकन को बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि अभी चावलों के साथ भी ये दम पर पकने वाला है। तो चिकन को आप देख सकते हो कि जो हमने मसाला भी लिया है उसमें पानी भी बिल्कुल नहीं है, थोड़ा सा बस हल्की सी ये ग्रेवी है जो चावलों में लेयर के साथ पकेगी तो बिरयानी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब बिरयानी की लेयर लगा देते हैं हम। बिरयानी को दम पर रखने के लिए जिस पतीले में मैंने चावल बॉईल किए उसी में हम थोड़े से चावल नीचे से डाल देंगे ताकि जो मसाला है हमारे चिकन का वो जले नहीं। पतली सी चावलों की लेयर डाल देनी है। ये देखिए थोड़े से चावल मैंने डाल दिए हैं। जो बिरस्ता हमने फ्राई करके रखा था आधा बचाया हुआ है वो थोड़ा सा इस पर डाल देंगे ताकि चावलों में भी अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। थोड़े से पुदीने के पत्ते डाल देते हैं और थोड़ा सा चिकन मसाला डाल रही हूँ मैं ताकि चावलों में भी अच्छा सा फ्लेवर आए। ये चिकन मसाला डाल दिया है मैंने। अब इसमें चिकन का कोरमा डालेंगे जो हमने 90% तक चिकन को बॉईल करके रखा है, यानी कोरमा इसका बना कर रखा है। तो सभी चिकन का मसाला इसी टाइम डाल देंगे हम। चिकन की बोटियों को इस तरह से फैलाते हुए कर देंगे हम ताकि जब हम चावल निकालें तो आसानी से चिकन की बोटी भी हर चावल की प्लेट में हमारे आए। तो इस तरह से फैलाते हुए मैं मसाले को कर देती हूँ। अब इसमें बचे हुए सारे चावल डाल देते हैं हम। सभी चावलों को मैंने डाल दिया है। इस तरह से लेवल कर देंगे। थोड़ा सा चिकन का मसाला डाल देंगे ऊपर से, थोड़े से पुदीने के पत्ते और बचा हुआ बिरस्ता यानी फ्राइड ऑनियन। अब इसमें बिरस्ते का बचा हुआ तेल डालेंगे तो 2 से 3 चम्मच है। इस तरह से फैलाते हुए डालेंगे। थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर मैंने पानी में मिक्स कर लिया है। इस तरह से फैलाते हुए डाल रही हूँ मैं।
अब इसे कवर करने के लिए हम जो थाली इस पर रखने वाले हैं उस पर कोई कपड़ा लगा देंगे ताकि स्टीम बाहर ना निकले। तो चलिए गैस पर रख देते हैं बिरयानी को दम पर रखने के लिए। और इस तरह से कुछ हेवी चीज़ रख देंगे ताकि जो इसमें से स्टीम है वो बाहर ना निकले। पहले तीन से चार मिनट हम तेज़ आंच पर पकाएंगे और दस से बारह मिनट के लिए धीमी आंच पर दम पर पका लेते हैं। यहाँ पर बिरयानी को दम पर रखे हुए टोटल बीस मिनट हो चुके हैं। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और पाँच मिनट के बाद इस पर से ढक्कन हटाकर हम बिरयानी को सर्व करेंगे।
माशाल्लाह देखिए बिरयानी का एक एक दाना छुट्टा छुट्टा बनकर तैयार हुआ है और हमने जो मसाला बनाकर डाला था इसमें, उससे तो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी खुशबू इतनी जायकेदार आ रही है कि आप ये बिरयानी को एक बार बनाओगे तो खाने के बाद आपके हाथों में से बिरयानी की खुशबू देर तक आएगी। मेरे बच्चों को तो ये बिरयानी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इसीलिए जब भी मैं ये बिरयानी बनाती हूँ तो मुझे पहले से ही कह देते हैं कि मम्मी आज बिरयानी ज़्यादा बनाना, तो दोबारा से वो बिरयानी को खाते हैं, यानी दोपहर में भी खा लेते हैं और शाम को भी खाते हैं। इस तरह से मैं ज़्यादा बिरयानी बनाती हूँ, तो आप भी अपने घर वालों के लिए, बच्चों के लिए ये बिरयानी बनाकर देखिए, बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही मज़े की बनती है। तो अगर आपको मेरी आज की Instant Chicken Dum Biryani की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स ग्रुप में मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।